Hello everyone, welcome to my channel. आज हम लेकर आए हैं एक बहुत ही टेस्टी और सीजनल Mango से बनी बहुत ही शानदार रेसिपी, जिसको आप इंजॉय कर सकते हैं। खाने के बाद खाइए, स्नैक्स में खाइए, या फिर जब भी आपका कुछ मीठा खाने का मन हो तो इसको बनाकर खा सकते हैं। आधे घंटे में दो Mango से तैयार होगी एक लाजवाब रेसिपी और इस रेसिपी का नाम है mango halwa, या यूँ कहें आम का हलवा आज हम बनाने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं इसको बनाने की तैयारी। Mango halwa बनाने के लिए हमें चाहिए आम। जितनी क्वांटिटी में आप बनाना चाहते हैं उसके हिसाब से Mango ले सकते हैं। मैं चार लोगों के लिए बना रही हूँ तो मैंने दो Mango ले लिए हैं। Mango काफ़ी पके हुए होने चाहिए और मीठे होने चाहिए, इस बात का हमें ध्यान रखना है। अब Mango को हम कर लेंगे कट और जो इसके अंदर का जितना भी गुदा है इसको निकाल लेंगे एक बर्तन में बहुत ही अच्छे तरीके से। देखिए इस तरह से हमें काट कर इसके अंदर का जितना भी पल्प है सबको निकाल लेना है। इस रेसिपी को आप कभी भी बनाकर खा सकते हैं। Mango का सीज़न है और Mango की रेसिपी हम ना एंजॉय करें ऐसा तो पॉसिबल है ही नहीं। अब आप देख सकते हैं हमने Mango के अंदर का सारा जितना भी पल्प था वो निकाल लिया है। अब हमें लेना है एक मिक्सर जार और साथ ही हमें लेनी है सूजी। मैं लगभग 200 ग्राम सूजी ले रही हूँ। हम बाद में डिसाइड करेंगे हमें कितनी सूजी इसके अंदर डालनी है, लेकिन पहले हम इसको कर लेते हैं अच्छे से ग्राइंड, क्योंकि सूजी काफ़ी मोटी थी तो हमें चाहिए बिल्कुल बारीक वाली सूजी। हमने इसको काफ़ी अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। ये देखिए इस तरह का ये एक पाउडर बन चुका है। अब हम लेंगे एक कढ़ाई। कढ़ाई को हमने रखना है लो टू मीडियम फ्लेम पर, बहुत ज़्यादा हाई गैस पर हम इस रेसिपी को नहीं बनाने वाले हैं। हमने डालना है इसमें दो चम्मच घी, जो रेगुलर हम चम्मच यूज़ करते हैं बिल्कुल उसी के हिसाब से दो चम्मच हम घी डाल देंगे। अब जब घी हल्का सा गर्म हो जाएगा इसके अंदर हम डालने वाले हैं आधा कप सूजी का पाउडर जो हमने बनाकर तैयार किया है। अब हम करेंगे इसको अच्छे से मिक्स। ये देखिए जब तक हमारी सूजी अच्छे से भुनती है हमें इसको सिम फ्लेम पर भून लेना है, लेकिन हमें इस सूजी को बहुत ज़्यादा गोल्डन नहीं करना है। हमें इसको भूनना है लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं, बहुत ही कम हमें इसको भूनना है। इसका कलर हमें बिल्कुल भी ब्राउन नहीं करना है, हमें इसका वाइट कलर ही चाहिए अपनी रेसिपी को एकदम परफेक्ट बनाने के लिए। ये भुन चुकी है दो मिनट कम से कम। अब इसके अंदर हमने डाल दिया है एक कप दूध ये और एक कप दूध ये, हमने लगभग दो कप दूध इसके अंदर ऐड कर दिया है।
अब हम इसको करेंगे अच्छे से मिक्स। इस टाइम पर आपके गैस का फ्लेम मीडियम कर सकते हैं ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए और जो सूजी है इसके लम्स ना पड़े। अगर आपको लम्स इस टाइम पर पड़ते नज़र आ रहे हैं तो आप इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर सकते हैं ताकि कोई भी लम्स इसके अंदर ना रहे। अब हम डालेंगे लगभग 250 ग्राम चीनी। इसमें से भी मैं थोड़ी सी चीनी बचा रही हूँ क्योंकि हमारे आम काफ़ी मीठे हैं। अब इस चीनी को भी कर लेंगे अच्छे से मिक्स। दो मिनट में चीनी आसानी से डिज़ोल्व हो जाती है, लेकिन ध्यान रखने वाली बात यह है कि हमें इसको लगातार चलाते रहना है, नहीं तो सूजी नीचे चिपकना शुरू हो जाती है। आप देख सकते हैं चीनी ने पानी छोड़ना शुरू कर दिया है, थोड़ी पतली कंसिस्टेंसी हो गई है। इसको हमें लगातार चलाते रहना है और थोड़ी ही देर में तीन से चार मिनट के अंदर ये ठीक होना शुरू हो गई है। अब जो Mango का हमने पेस्ट बनाया है उस पेस्ट को इस कढ़ाई में डालेंगे और स्पैचुला को चलाते रहेंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना बने और ये बहुत ही अच्छे से बड़े स्मूथली मिक्स हो जाए। सारा पल्प हमने इसमें निकाल लिया है। अब हम इसको इस तरह से मिक्स करते रहेंगे। ये देखिए बहुत ही सुंदर कलर इसका आने वाला है। हम इसमें कोई भी एक्स्ट्रा फूड कलर नहीं डालेंगे। बहुत ही टेस्टी आज ये हलवा बनकर तैयार होने वाला है। और एक ख़ास बात ये है, अगर आप इसको और भी हेल्दी बनाना चाहते हैं तो चीनी की जगह पर आप थोड़ी मिश्री भी डाल सकते हैं, चीनी को अवॉइड कर सकते हैं। ये देखिए एक से दो मिनट के बाद ये अच्छे से उबलने लगा है। अब हमने डालना है इसमें एक से दो चम्मच घी, इसको और भी ज़्यादा शाइनी और टेस्टी बनाने के लिए। घी डालकर इसको अच्छे से हमें कर लेना है मिक्स। ये देखिए इस दौरान गैस का फ्लेम लो टू मीडियम होना चाहिए। हमें लगातार इसको चलाते रहना है ताकि ये नीचे चिपके नहीं और इसमें नीचे चिपकने की वजह से कोई लम्स ना पड़े। एकदम से स्मूथ टेक्सचर वाला, एकदम से लाजवाब, बहुत ही टेस्टी हेल्दी आज ये हलवा बनकर तैयार होने वाला है। इस हलवे को आप जब भी मन चाहे बनाकर खा सकते हैं। आधे घंटे में यह आराम से बनकर तैयार हो जाता है। अब आप देख सकते हैं ये होने लगा है ठीक। हमें थोड़ा सा बस काम और करना है, इसके बाद में ये बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। हमारा हलवा परफेक्ट तरीके से बन चुका है या नहीं, इसकी पहचान ये है कि जब तली छोड़ने लगे हलवा तो समझो ये अच्छे से पक चुका है। अब ये बनकर तैयार हो चुका है। हमें लेना है एक बर्तन, उसे हमें ग्रीस कर लेना है घी के साथ में। यहाँ पर आप बटर पेपर का यूज़ भी कर सकते हैं। अगर आपको हलवा गर्मा गर्म खाना है तो अभी सर्विंग प्लेट पर निकाल कर सुंदर से ड्राई फ्रूट से गार्निश करके सर्व कर सकते हैं। अगर आप इसको पीसेस में कट करना चाहते हैं या फिर इसको जमाना चाहते हैं तो आप इस तरह के बर्तन में इसको निकाल लीजिए और इसको थोड़ा सा इसको इस तरह से हमें कर देना है स्पैचुला की हेल्प से, ताकि इसके अंदर कोई भी एयर बबल हो तो वो अच्छे से निकल जाए और एकदम से ये सेट हो जाए। अगर आप इसको मिठाई की तरह जमाना चाहते हैं तो इसको थोड़ी देर आपको ठंडा कर लेना है, उसके बाद में फ्रीज में रख देना है दो से तीन घंटे आराम से सेट होने के लिए। अगर आप ऐसे भी खाना चाहते हैं तो ये ऐसे भी बहुत ही टेस्टी लगता है। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, इसके टेस्ट में कोई भी डिफरेंस नहीं आने वाला है। आपको पसंद हो तो आप ठंडा करके खाइए, आपको पसंद है तो आप गर्मा-गर्म भी सर्व कर सकते हैं। क्योंकि हमने dry fruits हलवे के अंदर नहीं डाले हैं तो हम ऊपर से गार्निश करेंगे। अपनी पसंद के अकॉर्डिंग कोई भी dry fruits आप इस पर गार्निश कर सकते हैं। और जब हलवा लगभग बन जाता है तो कोई भी dry fruits जो आपको अच्छे लगते हों हल्के से घी में फ्राई करने के बाद इसमें डाल सकते हैं। ये देखिए, अब हम लेंगे एक नाइफ़ और नाइफ़ की हेल्प से इनको प्रेस कर देंगे ताकि ये अच्छे से हलवे में सेट हो जाएं। देखकर ही आपको लग रहा होगा ना, झटपट से mango halwa बनकर तैयार हो जाता है और टेस्टी तो ये लग भी रहा है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी है। जब भी आपके पास टाइम हो तो आप इस हलवे को बना सकते हैं। जब भी आपका कुछ मीठा खाने की क्रेविंग हो तो इस सीज़न में Mango के सीज़न को एंजॉय कीजिए और बनाइए ये लाजवाब हलवा। और आपका हलवा कैसा बना, आपके फैमिली मेम्बर्स ने हलवा खाने के बाद क्या-क्या कमेंट किए, आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो चैनल को Subscribe कर दीजिए, जिससे आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप नई-नई रेसिपी एंजॉय कर सकें। अब मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.